हेलो गाइस, मूवी के स्टार्टिंग में हमें फुकागावा सेजी नेम का लड़का दिखाया जाता है और दूसरी तरफ अकानी नेम की लड़की दिखाई जाती है जो अपनी ही कंपनी में काफी एंजॉय कर रही होती है, वो भी मास्क लगाकर। सेजी जब उसके पास आता है तो अकानी उसको देखकर पूछने लगती है कि तुम सेजी हो ना, जो हम दोनों इस साल एक ही क्लास में है। उसकी ये बात सुनने के बाद सेजी उससे कहने लगता है कि मैं तुम्हें ये बताना चाहता हूँ कि मैं तुमसे नफरत करता हूँ, आई हेट यू का वर्ड कहकर वहाँ से चुप करके चला जाता है। और इसी बात को याद करते हुए अकानी की मॉर्निंग होती है, क्योंकि ऐसा सच में सेजी ने उससे कहा था। अब इसकी स्कूल का टाइम हो गया था। अकानी तो उठकर जल्दी से तैयार वगैरह होकर यूनिफॉर्म पहनकर अपने रूम से नीचे आती है। सबसे पहले तो उसे अपना लंच बॉक्स मिलता है, उसे लेकर वो नीचे पहुंचती और अपने बैग में जब डालने लगती है तो उसकी छोटी बहन रीना उसे मॉर्निंग कहती है और साथ में उसकी माँ भी उसे मॉर्निंग कहती है और दूसरी तरफ से उसके डैड आ जाते हैं, वो भी उसके लिए खाना बनाकर लाए थे और कहने लगते हैं कि तुम्हें खाना खाकर जाना चाहिए। ये अकानी के रियल डैड नहीं होते बल्कि स्टेप डैड होते हैं, बट फिर भी अकानी उन्हें कहती है कि मुझे खाना नहीं खाना। ये कहकर टी पीने के लिए बैठ जाती है, पर उसके डैड कहने लगते हैं कि चलो ठीक है, तुमने खाना नहीं खाना तो मैं खा लेता हूँ तुम्हारी जगह पर। पर अकानी की मॉम उसे डांट रही होती है कि तुम्हें खाना खाना चाहिए तभी तो तुम्हारे अंदर एनर्जी रहेगी, आखिर तुमने स्कूल जाना है। और अकानी ये भी नोट कर रही होती है कि उसकी छोटी बहन रायना के साथ उसके पेरेंट्स कितने खुश हैं। और फिर वो अपनी छोटी बहन और मॉम के साथ स्कूल के लिए निकल जाती है। जब वो लोग जा रहे होते हैं तो बाय बाय करते हुए जा रहे होते हैं डैड को। और अकानी की मॉम भी अकानी से कहती है कि आज मैं लेट हो जाऊंगी, रीना को स्कूल से तुम ही पिक कर लेना और केक का भी ऑर्डर करवा देना। ये सुनकर अकानी पूछती है कि केक क्यों ऑर्डर करवा रही है, तो उसकी मॉम उसको याद करवाती है कि तुम्हें याद नहीं तुम्हारे डैड की बर्थडे है और वो भी नेक्स्ट वीक, उसके लिए केक का ऑर्डर बोल रही हूँ। और छोटी सिस्टर रायना कहने लगती है कि मैं सोची हूँ कि मुझे डैड को ड्राइंग गिफ्ट करनी चाहिए। ये बात सुनकर अकानी भी पूछती है कि मुझे उन्हें क्या देना चाहिए, तो उसकी मॉम कहती है कि तुम्हें कुछ भी देने की जरूरत नहीं है, तुम बस उन्हें डैड भी कह दोगी तो वो खुश हो जाएंगे। क्योंकि अकानी ने कभी भी अपने डैड को डैड नहीं बोला था। और उसकी मॉम उसे प्यार से कहती है कि मैं तुम्हें फोर्स नहीं करूंगी, अगर तुम्हारा दिल माने तो बोल देना, अगर ना माने तो ना बोलना। ये कहकर उसकी मॉम अपनी छोटी बेटी को लेकर जाने लगती है क्योंकि अकानी ने वहीं से टर्न लेना था। और जाते जाते रायना तो अपनी बहन को ये भी कहते हुए जा रही होती है कि सिस्टर आज के दिन के लिए मेरे स्नैक में डोनट ले आना, मेरा वही खाने का दिल है। ये कहते हुए वो मॉम के साथ चली जाती है। अब ये बात सुनने के बाद अकानी भी अपने रास्ते पर जाने लगती है और अपने मुंह को छुपा रही होती है। फिर एक जगह पर बैठकर मास्क निकाल कर उसे भी लगा लेती है। और इधर हमें सेजी दिखाया जाता है जिसने अपने दोनों हाथ आसमान की तरफ किए हुए थे और अपनी इमेजिनेशन में वो पेंट भी कर रहा होता है। अकानी भी अपनी क्लास में पहुंच जाती है, वो क्लास की मॉनिटर होती है, इसी वजह से सबको बता रही होती है कि स्कूल फेस्टिवल आ रहा है, उसके लिए हमने डांस की प्रैक्टिस करनी है, तो सबसे पहले हमें लीडर को चूज करना होगा कि कौन डांस की प्रैक्टिस करवाएगा और कौन लीडर बनेगा। अब कोई भी क्लास का बच्चा उसकी बात नहीं सुन रहा होता। फिर जब अकानी पूछती है कि डांस कौन सिखाएगा तो उसकी क्लासमेट उससे कहती है कि अगर किसी ने लीडर बनना है तो वो सेजी होना चाहिए। ये सुनकर बाकी क्लास के बॉयज भी कहने लगते हैं कि अगर सेजी प्रैक्टिस करवाता है तो इसका मतलब हमारा डांस पूरे स्कूल में पॉपुलर होने वाला है, आखिर सेजी जो स्कूल में इतना फेमस है। ये बात सुनकर अकानी कहती है कि सेजी कौन तो काफी टाइम से एब्सेंट है ना, तो वो लीडर कैसे बन सकता है। तो बाकी लोग कहने लगते हैं कि नहीं नहीं वही लीडर बनेगा। पर इतने वहाँ पर सेजी की विंडो से एंट्री हो जाती है जो आकर कहता है कि मैं तो बिल्कुल भी लीडर नहीं बनना चाहता। अब सेजी को देखते साथ ही पूरी क्लास उसके पास पहुंच जाती है कि तुम वापस आ गए, तो वो भी आगे से कहता है कि बस कर दो, इतना ऊंचा क्यों बोल रहे हो। अब अकानी भी सेजी के पास आकर कहते हैं कि हम लोग डांस लीडर चूज करें और सभी लोग कह रहे हैं कि सेजी डांस लीडर बने, पर वो आगे से कहता है कि मैं नहीं बनना चाहता। अकानी कहते हैं कि सभी लोग चाहते हैं कि तुम बनो, तुम क्यों नहीं बनना चाहते। अब सेजी उसे इग्नोर कर रहा होता है तो अकानी कहती है कि मुझे इग्नोर नहीं करो बल्कि बताओ। तो वह कहता है कि मैं इसलिए बनना नहीं चाहता क्योंकि मैं अपने पेंटिंग के टाइम को डिस्टर्ब नहीं करना चाहता, मुझे उसको भी टाइम देना होता है और मेरे पास कोई एक क्लब नहीं है। अब उसने तो साफ साफ रिजेक्ट कर दिया था। ये सुनकर सभी लोग अब अकानी की तरफ हो गए थे कि तुम अपने बारे में सोच लो, तुम ही लीडर बन जाओ ना, आखिर तुमने क्लास को भी तो हैंडल किया हुआ है। अब उन सब की बातें सुनने के बाद अकानी कह देती है कि चलो ठीक है। अब इस चीज का बर्डन भी उसके ऊपर आ चुका था और उसकी फ्रेंड सियाका भी उसे देख रही होती है। और जब सियाका अकानी के साथ उसकी हेल्प करवा रही होती तो वो उसे कहने लगती है कि सेजी की बातों को दिल पर मत लेना, वो ऐसी बातें करता रहता है, उसकी जुबान बहुत तेज है। अकानी कहती है कि हाँ मैंने दिल पर बात नहीं ली। और फिर सियाका उसे ये भी बताती है कि मेरे पास दूसरा क्लब भी है, मुझे वहाँ पर भी प्रैक्टिस करनी होगी, इसलिए मुझे लगता है कि मैं डांस प्रैक्टिस के लिए ज्यादा नहीं आ पाऊंगी और तुम्हारी हेल्प भी नहीं करवा पाऊंगी, सॉरी। अकानी कहती है कि नहीं नहीं कोई बात नहीं, मैं बिल्कुल ठीक हूँ, सारा काम खुद ही कर लूंगी। और फिर हमें सभी बच्चे पेंटिंग क्लास में दिखाए जाते हैं जहाँ पर सर उन्हें पेंटिंग के डिफरेंट डिफरेंट व्यूज के बारे में समझा रहे होते हैं और फिर उसके बाद कहते हैं कि सभी बच्चों ने एक दूसरे के बारे में बताना है कि वो कैसे और उसके अंदर क्या चीज अच्छी और क्या चीज बुरी है। अब हर बच्चा एक दूसरे के बारे में लिख रहा होता है और सबके बारे में लिखना जरूरी था। अब अकानी के पास जब सेजी के बारे में लिखने के लिए आता है तो वो उसे भी देख रही होती है, फिर सेजी को भी देख रही होती है और फिर उसने भी सेजी के बारे में लिख दिया था। अब सभी बच्चों ने अपने बारे में पढ़ना होता है जो बाकी क्लासमेट्स ने उसके बारे में लिखा था। जब लड़का अपने बारे में पढ़ रहा होता है वो भी काफी ऊंची आवाज में, तो उसके बारे में ये लिखा होता है कि ये फनी भी और ब्राइट भी है, बट फिर भी ये लड़कियों में ज्यादा पॉपुलर नहीं है। ये सुनकर तो उसे गुस्सा आ जाता है और उसके बाद अकानी की बारी आ जाती। अब अकानी ने भी अपने बारे में पढ़ना होता है जो बाकी सबने उसके बारे में लिखा था। पहले वाली सब बातें तो वो बोल देती है पर लास्ट वाली बात पर रुक जाती है क्योंकि उसके ऊपर लिखा हुआ था कि ये अपनी सच्ची फीलिंग्स को हमेशा छुपा लेती है, वो भी मास्क के पीछे। ये पढ़ने से पहले वो रुक जाती है और बाकी बच्चे उसकी तरफ देख रहे होते हैं और फिर सबके सामने बोलने के बाद कहती है कि ये तो बस मेरी आदत है वरना ऐसी कोई बात नहीं है। और उसे बोलते हुए सेजी भी देख रहा होता है और अकानी बिल्कुल चुप होकर बैठ जाती है जैसे वो इस बात को लेकर परेशान थी और स्कूल से हटकर एक साइड में आकर बैठ जाती है जहाँ पर वो अपने मास्क को उतार कर खा रही होती है और दोबारा से मास्क लगा लेती है। इतने में उसके पास पेपर वाला एरोप्लेन आता है तो जब ये उसे खोल कर देखते हैं तो उसके ऊपर उसी बात को हाईलाइट किया हुआ था जिसमें इसने सेजी के बारे में ये लिखा होता है कि इसकी पेंटिंग बहुत अच्छी है और इसी वजह से ये सब लोगों को अच्छा लगता है। अब ये पेपर सेजी ने ऊपर से इसकी तरफ भेजा था और कहने लगता है कि इसी वजह से मैं तुमसे नफरत करता हूँ, तुम अपनी ट्रू फीलिंग्स को छुपाती रहती हो ना, जो भी उस सिचुएशन में फिट हुई बात तुमने वो लिख दी, जबकि तुमने मेरी पेंटिंग्स को तो कभी देखा भी नहीं है। ये बात कहकर सेजी वहाँ से चला जाता और अकानी उसे कुछ भी नहीं बोलती। अकानी जब बस से वापस घर पर आती है तो सबसे पहले तो अपना मास्क उतार देती क्योंकि वो अपनी मॉम को नहीं बताना चाहती थी कि वो स्कूल में मास्क लगाती है। और फिर डायरी ओपन करके बैठ जाती है कि मुझे क्या क्या काम करने थे, क्योंकि वो किसी भी काम को मिस नहीं करना चाहती थी। उसमें लिखा हुआ था कि तुमने शॉपिंग करनी और साथ में रीना को भी स्कूल से पिक करना है। ये सब बातें पढ़ने के बाद वो टाइम को देखती है और टाइम को देखने के बाद रीना को भी वापस घर पर ले आई थी और उसको खिलाने वगैरह लगती है। उसके बाद उसको नहलाती भी है और बस आगे आगे भाग रही होती है। यही देखकर उसके डैड उसे कहते हैं कि रीना तुम्हें क्या हो गया, अपनी सिस्टर अकानी को इतना तंग नहीं करो। अब इसी तरह टाइम गुजरता जाता है और अकानी बस रीना के कामों में लगी होती है। जब उसकी माँ वापस आती है तब भी वो आकर अकानी को बस काम ही दे रही होती है। वो भी चुप करके अपनी मॉम के सारे काम कर रही होती है और यही सब काम करते करते रात के नौ बज जाते हैं और उसके बाद वो जब अपने रूम की तरफ जा रही होती है तो देखते हैं कि मॉम डैड रीना के साथ कितने खुश हैं। ये देखकर अपने रूम में चली जाती है। वहाँ पर बैठकर पढ़ रही होती है तो पढ़ते पढ़ते नींद आ रही होती है और उसकी फिंगर में चोट भी लग गई थी, जिस चोट को देखकर वो अपने ब्लड को पेन से साफ करने लगती है और दोबारा से उसी जगह पर चोट लगवा लेती है। और जब दोबारा पढ़ने लगती है तो वहीं पर पढ़ते पढ़ते सो गई थी। जब सुबह में उठकर नीचे आती है तो सबसे पहले अपने डैड से पूछती है कि मॉम कहाँ पर है, तो वो बताते हैं कि तुमने ज्यादा सो लिया, तुम्हारी मॉम तो रीना को स्कूल छोड़ने के लिए चली गई जल्दी में। ये सुनकर रीना कहती है कि मुझे जाना होगा वरना मैं लेट हो जाऊंगी। ये कहकर वो वहाँ पर पहुंचती तो है पर उसके आने से पहले बस वहाँ से जा रही होती है। ये देखकर वो बस को आवाजें देकर फाइनली रोक लेती है और बस के अंदर आने के बाद बस मुंह नीचे करके एक जगह पर खड़ी हो जाती है और अपने मास्क को ढूंढ रही होती है, पर उसको अपने बैग में मास्क ही नहीं मिल रहा होता। ये देखकर उसको एंजाइटी वगैरह होने लगती है और आसपास की सब दुनिया उसको अजीब लग रही होती है। पर उसको अपने बैग से एक कपड़ा मिल जाता है तो उसी को मुंह पर रखकर अपने आप को ठीक करने की कोशिश कर रही होती है, पर मास्क के बगैर तो वो बिल्कुल भी एक सेकंड तक भी नहीं रह सकती। लोगों में आने के बाद और स्कूल की तरफ जाते हुए उसकी तबीयत खराब होने लगती है, जैसे उसको अभी वॉमिट हो जाएगी और साथ में रो भी रही होती है। इतने में वहाँ पर सेजी पहुंच जाता है। सेजी उसे देखकर पूछने लगता है कि तुम यहाँ पर क्यों बैठी हो, क्या तुमने स्कूल नहीं जाना? अगर तुम यहाँ पर बैठी रही तो तुम स्कूल के लिए लेट हो जाओगी। ये बात सुनकर भी अकानी आगे से कुछ भी नहीं बोल रही होती, बस रोई जा रही होती। ये देखकर सेजी उसके पास नीचे बैठ जाता है और देखने लगता है कि इसकी तबीयत तो ज्यादा खराब है। कहता है कि तुम्हें वॉमिट हो रही है, मैं तुम्हारे लिए कुछ लेकर आता हूँ। ये कहकर जल्दी से अपनी साइकिल से एक शॉपर उसे दे देता है कि इसमें कर दो। अब अकानी जैसी शॉपर पकड़ती है तो उसमें वॉमिट कर देती है और उसके बाद सेजी उसके लिए कुछ चीजें लेने के लिए चला जाता है, जैसे कि वाटर बॉटल और मास्क लेने के लिए। पर अकानी तो उससे पानी नहीं लेती बल्कि उससे मास्क लेती है सबसे पहले, और जब मास्क लगाती है तो थोड़ी रिलैक्स होती है। देखकर सेजी कहने लगता है कि मैं बिल्कुल मतलब ठीक सोचा हूँ कि तुम मास्क के बगैर कहीं पर भी बाहर नहीं जा सकती हो। ये सुनकर अकानी आगे से सर हिला देती है और सेजी उससे पूछता है कि ये कब से चल रहा है। अभी इस बात का कोई आंसर देती इससे पहले उसका मॉम की कॉल आ जाती। जैसे ही मॉम की कॉल अटेंड करती है तो उसकी मॉम पूछने लगती है कि अकानी तुम ठीक तो हो? तो आगे से अकानी बताती है कि जी मॉम मैं बिल्कुल ठीक हूँ। तो उसकी मॉम कहती है कि तुम अभी तक स्कूल क्यों नहीं पहुंची हो, अगर तुम बिल्कुल ठीक हो तो, क्योंकि तुम्हारी मैम की कॉल आई थी और वो बता रही थी कि तुम अभी तक क्लास में नहीं आई हो। तो अकानी आगे से बताते हैं कि जी मॉम मैं अभी स्कूल में नहीं गई क्योंकि मेरी एक चीज घर पर रह गई थी, इसीलिए मैं वापस घर पर जा रही हूँ उस चीज को लेने के लिए। उसकी मॉम कहती कि अच्छा अच्छा जल्दी लेकर स्कूल में पहुंचो, मैं ये बात तुम्हारी टीचर को भी बता देती हूँ। पर अकानी आगे से अपनी मॉम को रोकते हुए कहती है कि मॉम मैं क्लास के एक लड़के सेजी के साथ हूँ, ये बात मैम को बता देना। पर उसकी मॉम तो गुस्से से कहने लगती है कि तुमने एक लड़के के लिए अपने स्कूल को स्किप कर दिया। तो वो कहती है कि नहीं नहीं मॉम ऐसी बात नहीं है, उसने बल्कि मेरी हेल्प की है। पर उसकी मॉम तो आगे से उसकी एक भी बात नहीं सुनती और कहती है कि बस बस अब तुमने जल्दी स्कूल जाना है, जल्दी स्कूल के लिए निकलो। ये कहकर उसकी मॉम ने कॉल कट कर दी थी। अब अकानी भी जब स्कूल के लिए जाने लगती तो सेजी उसे कहने लगता है कि तुम कहाँ पर जा रही हो? तो वो कहती है कि स्कूल जा रही हो। तो वो कहता है कि क्या हो गया है, अभी भी तुम ठीक नहीं लग रही हो, तुम्हारी तबीयत नहीं ठीक, तुम्हें स्कूल नहीं जाना चाहिए। तो वह कहती है कि मुझे क्यों नहीं जाना चाहिए? तो वह कहता है कि मैं यही तो पूछ रहा हूँ कि तुम क्यों जा रही हो, अगर एक दिन स्कूल नहीं भी जाओगी तो मर नहीं जाओगी। ये बात सुनकर अकानी रुक जाती है और उसे कहने लगती है कि मुझे जाकर प्रैक्टिस करवानी है स्कूल फेस्टिवल के लिए, तो मुझे जाना होगा। तो सेजी भी कहता है कि तुम बिल्कुल स्टूपिड हो। ये बात सुनने के बाद भी अकानी नहीं रुकती और वहाँ से चली जाती है स्कूल में। और स्कूल पहुँचने के बाद ऑफिस में पहुंचकर जब उसकी सर से बात होती है तो सर से उसे पता लगता है कि अगर उसको परफेक्ट अटेंडेंस का अवार्ड चाहिए तो उसे अपने ग्रेड्स भी अच्छे करने होंगे, पढ़ाई में भी अच्छा स्कोर लाना होगा, क्योंकि स्कूल के रिकॉर्ड भी इंपॉर्टेंट चीज है। ये सुनकर तो अकानी चुप सी हो जाती है और अपने रिजल्ट को देखने लगती है। तो सर कहते हैं कि मुझे पता है कि तुम बहुत मेहनत करती हो, बहुत हार्ड वर्क करती हो, बट फिर भी अच्छे मार्क्स नहीं ले पाती हो, तो थोड़ा और अपने आप पर काम करना होगा ताकि तुम अच्छे मार्क्स भी ला पाओ। ये सुनकर अकानी कहती है कि जी सर मैं जरूर ऐसा करूंगी। और फिर अकानी सभी बच्चों को प्रैक्टिस करवाने के लिए पहुंच जाती है, जहाँ पर किसी का भी दिल प्रैक्टिस करने का नहीं कर रहा होता, बट अकानी उन्हें मना रही होती है कि तुम लोगों के पास यही वीक है और इसके बाद फेस्टिवल आ जाएगा, तुम लोगों को ये काम करना होगा। बट वो लोग कह रहे होते हैं कि हमें दूसरी जगह पर भी जाना है, वहाँ पर भी हमारा काफी काम है। इतने में वहाँ पर अकानी की फ्रेंड सियाका की दूसरी क्लब की लड़कियां उसे बुलाने के लिए आ जाते हैं कि वहाँ पर हम एक मीटिंग करने वाले हैं तो तुम्हें आना होगा। ये सुनकर सियाका कभी उन्हें देख रही होती है और कभी अकानी को देख रही होती है। अब अकानी भी उसे क्या कहती, इसीलिए सब लोगों को कह देती है कि आज तुम लोग प्रैक्टिस नहीं करो, इसलिए तुम लोगों को ऑफ हो सकता है, तुम लोग जा सकते हो जहाँ पर जाना चाहो। ये सुनकर तो सभी लड़के खुश हो जाते और वो तो वहाँ से फौरन से चले गए थे। पर सियाका तो बिल्कुल चुप करके खड़ी हुई थी क्योंकि उसे पता था कि ये सब अकानी उसके लिए कर रही है। पर फिर भी उसकी क्लब की लड़कियां उसको खींच कर वहाँ से ले जाती हैं और अकानी बिल्कुल अकेली हो गई थी, इसीलिए वो अपने क्लासरूम में आकर बैठ जाती है। वहाँ पर आने के बाद अपनी फिंगर पर खुद ही अपने आप को दर्द दे रही होती है। ये देखकर सेजी उसके हाथ को पकड़ लेता है, कहने लगता है कि तुम ये क्या कर रही हो, और उसके सामने पड़े पेपर को भी पकड़ लेता है जिस पर उसने स्टेप बाय स्टेप सब ड्रॉ किया हुआ था कि किस तरह सबको प्रैक्टिस करवानी है। ये देखकर सेजी अकानी का हाथ पकड़ कर ले जाता है। अकानी उसे रोक रही होती कि तुम मुझे कहाँ पर लेकर जा रहे हो, पर सेजी नहीं रुकता, बस उससे कहते कि चुप करके मेरे साथ चलो। ये कहकर उसको अनाउंसमेंट रूम में ले आता जहाँ पर दो लड़के बैठे हुए थे और अकानी तो उसे मना कर रही होती है, पर सेजी उसे कहता है कि क्या मैं तुम लोगों से ये कुछ टाइम के लिए ले सकता हूँ। ये कहकर अंदर आ जाता है और वो लोग भी साइड पर हो जाते हैं और उसे कह रहे होते हैं कि इस बटन को प्रेस नहीं करना, बट फिर भी सेजी उनके सामने उस बटन को प्रेस करने के बाद अनाउंस करने लगता है कि क्लास टू बी तुम लोगों को अभी ऑडिटोरियम में आना होगा, वो भी डांस प्रैक्टिस के लिए। अगर कोई एक भी सिंगल पर्सन ना आया तो फिर देखना मैं तुम लोगों के साथ क्या करता हूँ। ये सुनकर सभी स्टूडेंट्स डर जाते हैं जो भी क्लास टू बी के और डांस प्रैक्टिस के थे। अब सेजी ये सब बातें बोलने के बाद अकानी से भी कहता है कि तुम्हें भी कुछ बोलना चाहिए, पर अकानी फौरन से मना कर देती है कि नहीं नहीं मुझे कुछ भी नहीं कहना। तो सेजी उन लोगों से कहता है कि अकानी शायद ये सोचे कि हमें फर्स्ट प्राइज मिलना चाहिए। ये कहकर दोबारा से बटन को प्रेस करने के बाद उन दोनों लड़कों को भी thanks कहने के बाद वहाँ से चला जाता है। अब जब वो दोनों ऑडिटोरियम में पहुंचते तो वहाँ पर सभी बच्चे प्रैक्टिस के लिए आए हुए थे और सेजी से कहने लगते हैं कि तुम तो बिल्कुल पागल हो, तुमने ऐसा क्यों किया। तो वह कहता है कि अगर मैं ऐसा ना करता तो क्या तुम लोगों को इस बात का एहसास होना था कि तुम लोगों को इस चीज की प्रैक्टिस करनी चाहिए। पर वो लोग तो आगे से सेजी से ही कहने लगते हैं कि तुम कौन से प्रैक्टिस करने के लिए आया करते थे। तो वह कहता है कि इसीलिए तो मैंने ये किया ताकि मैं भी करूँ और तुम लोग भी करो। ये कहकर उन सबको लाइन से चेयर लगाने को बोलता है। अब सभी अपना काम करने लग गए थे और अकानी ने भी डांस स्टेप पेपर सबको दे दिया था। अब सभी लोग उस पेपर को तो देख रहे होते हैं पर उन्हें समझ नहीं आ रहा होता कि पहले राइट में जाना है या लेफ्ट में जाना है। और एक लड़का तो कुछ ज्यादा इस चीज को लेकर बहस कर रहा होता है। ये देखकर सेजी कहता है कि तुमने ये करना है, ऐसे करना और इस तरह करना है। अब सभी लोगों को सेजी की बात समझ में आ जाती है और अकानी वहाँ पर भी कुछ चुप करके सभी लोगों को देख रही होती है और सेजी ना होते हुए भी सब लोगों का लीडर बन चुका था। अब सेजी सबको काम लगाने के बाद अकानी के पास आकर बैठ जाता है और उसे कहने लगता है कि अगर तुम इस तरह चुप रहोगी तो तुम्हें लगता है कि कोई ना कोई तो तुम्हें जान जाएगा कि तुम क्या करना चाहती हो। तो वो कहती है कि ऐसा कुछ भी नहीं है। तो सेजी कहता है कि अच्छा फिर बताओ क्या है। अब अकानी भी ये बात सुनकर चुप हो जाती है और कहती है कि कुछ भी नहीं। इतने में साइड से उसे एक बच्ची बुला लेती है कि अकानी ये चीज मूव नहीं कर रही, तो अकानी भी फौरन से उसकी हेल्प करने के लिए चली जाती है। अब रात का टाइम आता है जब अकानी के स्टेप डैड की बर्थडे होती है तो वो केक पकड़कर उन्हें देने के लिए आ रही होती है और साथ में हैप्पी बर्थडे सॉन्ग भी सिंग कर रही होती है बाकी फैमिली मेंबर्स के साथ। और फिर उनके सामने लाकर केक रखती है, वो भी कैंडल ब्लो करने के बाद सभी से थैंक्स कह रहे होते हैं। सबसे पहले उनकी छोटी बेटी उन्हें गिफ्ट देती है और उसके बाद उनकी वाइफ भी उन्हें गिफ्ट देती है और अकानी भी उन्हें गिफ्ट देती है। और जो केक अकानी को मिला था वो उसे पैक ही करी होती है। तभी उसके डैड उसके पास आते हैं और उसको थैंक्स कह रहे होते हैं कि अकानी तुमने मुझे ये वाला गिफ्ट दिया। अकानी भी काफी खुश होती है। फिर उसके डैड उससे पूछने लगते हैं कि तुम्हारा स्कूल कैसा जा रहा है, क्या सब कुछ ठीक है ना? तो आगे से अकानी कहती है कि जी जी सब कुछ ठीक है, चले मैं चलती हूँ। ये कहकर अपना पीस वहाँ से लेकर चली जाती है। और फिर जब अकानी अपनी मॉम के पास से गुजर रही होती है तो उसकी मॉम उसके मास्क को उसको दिखाते हुए कहने लगती है कि क्या ये तुम्हारा है। तो ये देखते ही अकानी जल्दी से अपनी मॉम के हाथ से पकड़ लेते हुए कहने लगती है कि जी मॉम ये स्कूल फेस्टिवल में यूज हो रहा है और मैं इसी को तो ढूंढ रही थी, शुक्र है ये आपको मिल गया। ये कहकर अपनी मॉम के पास से ले जाती है। उसकी मॉम तो इस मास्क को लेकर थोड़ी परेशान भी होती है। अब जैसे अकानी स्कूल पहुंचती है तो वहाँ पर फेस्टिवल की तैयारी वगैरह चल रही होती और वही उसी जगह से भागते हुए वो फाइनली ऑडिटोरियम में पहुंच जाती है जहाँ पर सभी बच्चे होते हैं। और अकानी ने ही उनके लिए सॉन्ग लेकर आना तो वो जैसी सॉन्ग लेकर आती है तो उसी सॉन्ग को चला दिया जाता है और क्लास टू बी की रिहर्सल स्टार्ट हो जाती है। सभी लोग बहुत ही अच्छे से परफॉर्म कर रहे होते हैं, उनमें सेजी भी होता है और अकानी तो ये सब देख रही होती है कि सब कुछ कितने अच्छे से हो गया। और फिर लास्ट में अकानी का भी एक पार्ट होता है तो वो जल्दी से जाकर अपने वाले काम को भी कर देती है। यहीं पर इनकी रिहर्सल खत्म हो जाती है और इस सब में काफी कचरा भी फैल गया है, इसीलिए वो हर चीज को साफ वगैरह करने लगती है। और दूसरी तरफ सभी स्टूडेंट सोच रहे होते हैं कि हमें साथ में एक पिक भी लेनी चाहिए और पिक लेने के लिए किसी और को नहीं बल्कि अकानी को ही मोबाइल पकड़ा देते हैं। अब अकानी भी कुछ टाइम के लिए भी कुछ चुप हो जाती है कि क्या मुझे पिक लेनी होगी, क्या ये लोग मुझे पिक में ले लेंगे, पर फिर भी अपने इमोशंस को कंट्रोल करते हुए एक फेक स्माइल देते हुए उनकी पिक बना देती है। और उनकी पिक बनाने के बाद अकानी जब जा रही होती है तो उसको पेंटिंग रूम नजर आता है, तो वहाँ पर पेंटिंग्स देखने के लिए पहुंच जाती है और एक पेंटिंग तो उसे इतनी अच्छी लगती है जो बिल्कुल उसकी लाइफ से जुड़ी हुई थी। ये देखकर वो वहीं पर रुक जाती है और यहाँ तक कि उसको देखते हुए अपना मास्क भी उतार देती है। अभी अकानी उस पेंटिंग को देख ही रही होती है, वहाँ पर सेजी पहुंच जाता है। सेजी को देखते साथ ही वो फौरन से अपने मास्क को दोबारा से लगाने लगती है। ये देखकर सेजी उसे कुछ भी नहीं कहता, बस अपने नेम की प्लेट ले आता है जो अपनी आर्ट के साथ लगा देता है कि, कि मेरी आर्ट है। ये देखकर अकाने कहती है कि क्या ये तुम्हारी है, तो वह कहता है कि हाँ। तो अकाने कहती है कि तुम्हारे हिसाब से तुम्हारी वर्ल्ड बहुत ही ज्यादा सैड है ना और बहुत खूबसूरत भी है। ये कहते साथ ही रोना स्टार्ट कर देती है। ये देखकर सेजी कहता है कि तुम्हें क्या हो गया है, उसे चुप भी करवा रहा होता है, पर अकानी तो चुप होने का नाम ही नहीं ले रही होती, इसीलिए सेजी कहता है कि चलो ठीक है मैं तुम्हें कुछ और दिखाता हूँ। ये कहकर उसी तरफ जाने लगता है तो अकानी भी उसके पीछे पीछे जाने लगती है और एक जगह पर पहुंचने के बाद रूफ टॉप।
का रास्ता होता है। वहाँ से ऊपर जाने के बाद एक और रास्ता आता है तो अकानी थोड़ी डर रही थी, पर फिर भी वो सेजी के पीछे पीछे जा रही होती है और जब ऊपर आने वाली होती है तो सेजी उसको अपना हाथ देता है, जिस हाथ को देखकर कुछ टाइम के लिए अकानी वहीं पर रुक जाती है और उसे समझ नहीं आ रहा था कि हाथ पकड़े कि ना पकड़े, पर वो फिर भी सेजी के हाथ को पकड़कर ऊपर आ जाती है और उसे ऊपर लेकर आने के बाद दोनों लेट गए तो सेजी कहने लगता है कि तुम तो बहुत भारी हो, मेरे तो कंधे में दर्द होने लगा है। अकानी इस बात पर तो कुछ नहीं कहती, बट उठकर देखने लगती है कि ये कौन सी जगह है जहाँ पर सेजी की पेंटिंग्स भी पड़ी थी और आसमान को देखकर वो इतनी खुश हो जाती है कि अपने आप को आजाद फील कर रही होती है। ये देखकर सेजी उसे कहने लगता है कि फिर बताओ मेरी दुनिया कैसी है, तो वो कहती है कि तुम्हारी दुनिया प्यारी है, पर तुम तो ऐसे कह रहे हो कि जैसे ये सारी दुनिया तुम्हारी हो। तो सेजी कहता है कि जो भी मेरी आंखों के सामने ये सारी दुनिया मेरी तो है। तो अकानी कहती है कि मैंने कभी सोचा नहीं था कि तुम भी इस तरह की कोई बात कर सकते हो। अब दोनों बिल्कुल एक दूसरे के आमने सामने आ गए थे और सेजी कहता है कि ये दुनिया तुम्हारी भी है, तुम यहाँ से जिस चीज को भी देखोगे वो सब तुम्हारा है, क्योंकि जो दुनिया तुम देख रही हो वो उस दुनिया से डिफरेंट है जो बाकी लोग देख रहे हैं। ये बात कहने के बाद सेजी चिल्लाने लगता है तो अकानी बस चुप करके उसे देख रही होती है। फिर सेजी उससे पूछता है कि तुम्हारी दुनिया भी प्यारी है ना, क्या नहीं है? अकानी इस बात पर तो कुछ नहीं कहती, पर खुली हवा में वो भी सांस जरूर लेने लगती है जैसे सेम सेजी कर रहा था। और अकानी ये सब करने के बाद सेजी से कहने लगती है कि तुम इसलिए कहते हो ना कि ये दुनिया तुम्हारी है क्योंकि तुम इस दुनिया को प्यार से देख रहे हो और इसी वजह से तुम इतनी प्यारी पेंटिंग्स करते हो। ये बात सुनकर सेजी हंसने लगता है, कहने लगता है कि मैं पूरी दुनिया देखना चाहता हूँ अपनी आंखों से, वो भी ऑफ कोर्स जापान, और हो सके तो यहाँ से समुद्र के पार वाली भी दुनिया देखना चाहता हूँ। तो अकानी उसकी ये बात सुनकर कहती है कि मैं तुमसे जलती हूँ। तो वह कहता है कि क्या मतलब तुम मुझसे जलती हो। ये कहकर उसके मास्क को भी उतारने लगता है उसके क्लोज में आकर, बट वो अपने मास्क को नहीं उतारने देती। तो वह कहता है कि तुम हमेशा अपने मुंह पर फेक स्माइल रखती हो। अब अकानी तो इस बात पर गुस्सा हो जाती है और कहने लगती है कि ऐसा कुछ भी नहीं है, मेरे फेस पर फेक स्माइल नहीं होती। तो सेजी कहने लगता है कि तुम हमेशा लोगों के एक्सप्रेशन देखती हो और उसी पर अपनी जिंदगी गुजार रही हो और लोगों को जानने का मौका भी नहीं देती कि तुम क्या सोच रही हो और क्या चाहती हो। तुम्हारी जिंदगी में बहुत से झूठ है जिससे तुम जिंदगी गुजार रही हो। अब अकानी भी कहती है कि तुम ऐसा क्यों कह रहे हो, हाँ मैं वो चीज नहीं कर पाती हूँ जो मैं करना चाहती हूँ। तो सेजी कहते हैं कि इस तरह के लेम एक्सक्यूजेस नहीं दो, तुम्हें पहले खुद से प्यार करना होगा, अपने आप को प्रोटेक्ट करना होगा, जो तुम्हारा दिल करता है वो चीज करो। जब मैं तुम्हें इस हालत में देखता हूँ तो मुझे खुद पर बहुत गुस्सा आता है कि तुम इस तरह अपने साथ क्यों कर रही हो, तुम्हें लोगों से प्यार करने से पहले खुद से प्यार करना चाहिए। तो अकानी उसकी बात सुनकर कहती है कि मैं ऐसा कुछ भी नहीं कर पाती हूँ, अगर करना भी चाहूँ मैं बस इसी तरह जिंदगी गुजारना चाहती हूँ, चाहे ये फेक हो या ना हो, क्योंकि अगर मैं स्माइल नहीं करूंगी तो कोई भी मुझे अपने दरमियान नहीं समझेगा, कोई भी मुझे अच्छा भी नहीं समझेगा। सेजी तो ये बात सुनकर जाने लगता है। तो अकानी कहती है कि मैं तो बस अपना बेस्ट दे रही हूँ। जब आगे से सेजी कुछ भी नहीं बोल रहा होता तो अकानी कहने लगती है कि तुम्हें क्या हो गया है, तो कुछ तो बोलो। पर सेजी जब कुछ भी नहीं बोल रहा होता तो ये भी उससे दूर जाने के बाद उसे इतनी बातें सुनाने लगती है, वो भी ऊंची आवाज में कि सेजी तुम बहुत बुरे हो, पता नहीं तुमने अपने आप को क्या समझा हुआ। ये कहकर अपना मास्क भी उतार देती है और सारा गुस्सा निकाल रही होती है कि मैं तुमसे नफरत करती हूँ। ये बात सुनकर तो सेजी हंसने लगता है, कहने लगता है कि ये तुमने काफी अच्छा किया। सेजी की इस बात के बाद बिल्डिंग के दूसरे कॉर्नर में जाकर काफी ऊंची आवाज में अपना सारा गुस्सा निकालने लगती है कि हर इंसान ने मुझे अपने हिसाब से यूज किया, हर कोई अपने काम का सारा बर्डन मुझ पर ही डाल दिया करते थे।
जो मैं रिस्पॉन्सिबिलिटी नहीं लेना चाहती थी उस चीज की रिस्पॉन्सिबिलिटी भी मुझे दे दी जाती थी। मॉम आपने भी मेरे साथ ऐसा किया जो चीज मैं नहीं करना चाहती थी, बल्कि मेरे पास और भी चीजें होती थी करने को, पर मैं आपकी बातों की वजह से और आपके कामों की वजह से नहीं कर पाती थी। यहाँ तक कि रायना और डैड ने भी मेरे साथ ऐसा ही किया। ये सब बातें करके रो रही होती और सीजी भी उसे देख रहा होता और फिर कहने लगती है कि नहीं नहीं डैड मैं आपसे सॉरी करती हूँ, आपने मेरे साथ कुछ भी नहीं किया, बल्कि आप तो मेरे साथ बहुत ज्यादा काइंड थे, बहुत अच्छे से बिहेव किया। ये सब बातें करने के बाद अकानी तो गिर जाती है और सेजी बस उसे खुश होकर देख रहा होता है। जो चीज वो करना चाहता था उसने वो कर दिखाया और फिर उसके पास जाकर उसका अपना हाथ देकर खड़ा करता है। अकानी भी खुश होकर उसे कहने लगती है कि मैं काफी अच्छा फील कर रही हूँ। तो सेजी उसे कहता है कि तुम्हें लाइफ में वही करना चाहिए जो तुम करना चाहती हो, क्योंकि ये टाइम दोबारा नहीं आने वाला। ये बात कहकर सेजी जाने लगता है और यही पर हमारा ये पार्ट भी एंड हो जाता है। इसका नेक्स्ट पार्ट मैं जल्दी लेकर आऊंगी, तब तक इस वीडियो को लाइक भी करना और चैनल को सब्सक्राइब भी करना। Okay bye bye.